Hello guys, welcome back to ComicHind. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं death of doctor strange की एक साइड स्टोरी spiderman. तो चलिए शुरू करते हैं। बेन राइली जो कि पीटर पार्कर का क्लोन है, उसमें काफी स्पीड है, शक्ति है और चुस्ती है एक स्पाइडर के जैसे। गोंद की तरह चिपकने वाले टो और फिंगर टिप्स हैं और खतरे का एहसास दिलाने के लिए स्पाइडर सेंस भी। उसे भी पता है कि ग्रेट पावर के साथ ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है। एक बैटल के बाद पीटर अभी कोमा में चला गया है। बेन अभी बियॉन्ड कॉर्पोरेशन की सहायता से गुंडों से लड़ रहा है और बन गया है spiderman. तो यहाँ हम देखते हैं फेलिशिया द ब्लैक कैट को। यहाँ वो पीटर के पास बैठी होती है। वो कहती है, मुझे लगता है कि हमेशा से ऐसा होने ही वाला था। spiderman हमेशा से एक चलता हुआ डेड मैन था, या रेंगता हुआ या स्विंग करता हुआ। उससे बाकी लोगों की ज्यादा परवाह थी। काफी टाइम उसने अनजान लोगों के लिए खुद की जान को दाव पे लगाया। वो तो किसी के लिए गोली भी खा सकता था, बट इस सब के लिए उसे क्या मिला? फेम, पैसा, इज्जत, कुछ भी नहीं। उसे एक हॉस्पिटल में बेड मिला जिसको वो अफोर्ड भी नहीं कर सकता। वो शायद यहाँ से निकल भी ना पाए। अभी वहाँ बेन आता है। वो कहता है, वो कैसा है? तो वो कहती है, तुम्हें कैसा लगता है? अभी तो वो डेड के जैसा ही है, तुम बाद में आना, क्या पता वो तब तक बचे भी ना और जो तुम चाहते हो वो तुम्हें मिल जाए। तो बेन कहता है, देखो ये फेयर नहीं है। तो वो कहती है, वेल देखो, अच्छा है कि मैं कोई सुपर हीरो नहीं हूँ। अच्छे बुरे की चिंता तो उसको होती थी, मैं तो एक चोर को पहचान जाती हूँ जब उसको देखती हूँ। तो बेन कहता है, अच्छा ये कह भी तुम रही हो। तो वो कहती है, हाँ, जब मैं किसी चीज को चुराती हूँ तो मैं उसको पहन के नहीं घूमती। तो उन दोनों में बहस हो जाती है। बेन कहता है, तुम्हें क्या लगता है कि मैं ये चाहता था? तुम्हें क्या लगता है कि मैं इससे हैप्पी हूँ? तो वो कहती है, मुझे नहीं पता बेन, ऐसा है क्या? क्योंकि तुम्हें तो spiderman बन के खुशी ही होगी ना। तो वो कहता है, मैंने ऐसा नहीं कहा। तो वो कहती है, तो तुमने क्या कहा? अभी उनको डॉक्टर स्ट्रेंज का मैसेज आता है। वो कहते हैं, spiderman मुझे माफ करना अचानक ऐसे संदेश देने के लिए, बट अगर तुम ये देख रहे हो तो मैं डेड हो चुका हूँ। तो बेन कहता है, व्हाट? तो डॉक्टर कहते हैं, ये मैंने एक स्पेल बनाया था ताकि जब मेरी डेथ हो तो ये एक्टिवेट हो जाए, ताकि जब मैं नहीं रहूं तो कुछ मसलों का हल हो पाए। तो प्लीज जल्दी से जल्दी मेरे सैंक्टम में आ जाओ, क्योंकि मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए होगी दोस्त। मुझे माफ करना कि मैं ये तुम सब पे डालने वाला हूँ, बट मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि मुझे तुम पे ही भरोसा है कि तुम वो करोगे जिसकी नीड है। तो वो दोनों ही वहां से चले जाते हैं। बेन कहता है, तुम्हें मेरे साथ आने की नीड नहीं है। वो जो मैसेज था वो spiderman के लिए था, ना कि spiderman और उसके अमेजिंग दोस्तों के लिए। तो ब्लैक कैट कहती है, अच्छा तो तुम्हें घर जाना चाहिए क्योंकि तुम भी spiderman तो नहीं हो। तो वो कहता है, अभी मेरा हक है spiderman बनने का। तो ब्लैक कैट कहती है, मैं इसलिए आई हूँ क्योंकि मुझे ये खुद देखना है। कुछ समय पहले तो मैंने डॉक्टर की जान बचाई थी, और अभी वो जा चुके हैं, मुझे तो विश्वास नहीं होता। कम ऑन, वो तो डॉक्टर स्ट्रेंज है ना। वो खिड़की पे जाके कहते हैं हमें मैसेज मिला है। तो वोंग कहता है spiderman और ब्लैक कैट तुम दोनों यहाँ। तो spiderman कहता है क्या ये सच है कि डॉक्टर स्ट्रेंज की मौत हो चुकी है? तो वोंग कहता है हाँ ये सच है, उनका खून हुआ है, हम ढूंढ रहे हैं कि ये किसने किया होगा। इसके साथ ही हमें वर्ल्ड को भी बचाना है, ये नाइट काफी डिफिकल्ट होने वाली है। तो ब्लैक कैट कहती है क्या वो यही तो है तुम्हारे पीछे, तुमने देखा नहीं? तो वोंग कहता है ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, बट वेट तुम तो spiderman नहीं हो। ब्लैक कैट कहती है मैंने तो पहले ही कहा था। तो बेन कहता है देखो ये भी कॉम्प्लिकेटेड है। वोंग ये मैं हूँ बेन, तुम्हें याद है लॉस वेगस हमने डेविल से फाइट की थी? तो वो कहता है हाँ मुझे याद है मिस्टर बेन, बट ये टास्क तो spiderman के लिए था कि वो इसको हैंडल कर पाए, बट अगर अभी वो नहीं है तो मुझे अच्छा लगेगा कि आप ही इसको संभाल लें। तो बेन कहता है कि ये है क्या? तो वोंग कहता है कुछ मुसीबतें या आने वाली मुसीबतें। यहाँ न्यूयॉर्क में बहुत ही अजीब चीजें हैं जिनके बारे में काफी लोगों को पता भी नहीं है, क्योंकि डॉक्टर स्ट्रेंज ने हमेशा से उनको संभाला हुआ था। उनकी काफी ड्यूटी थी, उन्होंने शपथ ली थी कि वो इन सबको संभालेंगे, बट अभी तो वो जा चुके हैं, तो ये मैजिकल बाइंडिंग भी कमजोर हो रही है। इस बात का भी खतरा है कि सिटी केओस में जा सकती है। तो यहाँ spiderman कहता है तो अभी यहाँ पे second act of ghost busters वाली सिचुएशन होने वाली है। तो ब्लैक कैट कहती है फाइल में क्या है? वो कहता है ये एक लॉन्ड्री लिस्ट है, डॉक्टर स्ट्रेंज हमें छोड़ गए, spiderman भी छोड़ गया। ब्लैक कैट कहती है हम कहाँ जाने वाले हैं? तो बेन कहता है क्या तुम इसमें भी मेरे साथ हो? तो वो कहती है हाँ, तुम्हें क्या लगता है तुम spiderman बन सकते हो? मैं तुम्हें देखना चाहती हूँ जब तुम क्रैश होगे और बर्न होगे। वो कहता है ठीक है। तो वो सबसे पहले वाले काम पे जाते हैं जो कि होता है कि गैटो शैमन अपना समझौता मत तोड़े मेरी गैर हाजिरी में। तो वो दोनों यहाँ बड़े बड़े एलिगेटर से लड़ने के लिए जाते हैं। स्पाइडी कहता है एलिगेटर और होबो सैमन ये मैजिक स्टफ मुझे पसंद नहीं है। ब्लैक कैट कहती है इस बात पे मैं तुमसे सहमत हूँ। स्पाइडी कहता है क्या तुम उसको पकड़ सकती हो? वो कहती है ठीक है। बेन कहता है मैंने वल्चर को देखा है, राइनो को देखा है, या जो भी क्लासिक सुपर विलन है उनको, बट ये सीवेज से ढके हुए डायनासोर को नहीं। तो गैटर उसको कहता है अभी कोई भी डॉक्टर स्ट्रेंज नहीं है ये बताने के लिए कि हमें क्या करना होगा, तो अभी हम यहाँ से मेन रोड पे भी जा सकते हैं। तभी ब्लैक कैट उसको मुक्का जड़ देती है। वो कहती है बात सुनो डमी, आज हमें बहुत कुछ करना है, तो अभी हम तुम्हारे साथ गेम नहीं खेल सकते। तुम्हें क्या लगा था तुम्हें डॉक्टर ने ऐसे ही रखा था यहाँ पे, बताओ इसे। तो बेन बताता है कि यहाँ लिखा हुआ है जो गेटर शैमन है वो काफी भ्रमित रहता है और ब्ला ब्ला ब्ला। मैं इसको स्किप करने वाला हूँ। The albino sewer gator New York की छुपी हुई वंडर सिटी में से एक है, बट शेमन को लगता है कि वो सिटी पे कब्जा कर लेगा। मुझे तो उन जादुई जीवों की चिंता है अगर वो उन गेटर्स को सरफेस पे ले आया तो मुझे चिंता है कि वो सेफ नहीं होंगे। अगर उनके बारे में काफी लोगों को पता चला तो उनके ऊपर काफी खतरा भी आ सकता है, क्योंकि अगर उनके बारे में क्रेवन ऑफ फैमिली को पता चला तो उनका खत्म होना तो पक्का है। तो चलो वर्ल्ड में से एक मिस्ट्री कम हो जाएगी। तो यहाँ हम देखते हैं कि वो सभी को वापस ले जाता है। वो कहता है वापस चलो वापस चलो, हम वहीं सेफ हैं। तो बेन कहता है ये इतना भी बैड नहीं था। तो ब्लैक कैट कहती है जो नेक्स्ट वाला होगा वो कडल या किसिस नहीं होने वाली। देखो हमें टाउन में यहाँ जाना है, वहाँ हमें किसी के पास जाना है जिसको कहा जाता है the hungry prince of hearts, क्योंकि अभी डॉक्टर जा चुके हैं तो वो वहाँ आ जाएगा। तो वो कहता है इसका क्या मतलब हुआ? तो ब्लैक कैट कहती है ये किसी किस्म का एल्फ या पिक्सी हो सकता है या कोई शिकारी हो सकता है फेरी लैंड से, तो चलो चलते हैं। तो वो जब वहाँ पहुंचते हैं तो देखते हैं कि वहाँ मून नाइट होता है। वो कहता है मैंने तुम्हें बताया ना, मैंने इसको संभाल लिया, ये मेरा इलाका है, ये मेरे लोग हैं, तुम वॉल पे ये निशान देख सकते हो ना। उसको लगा भी कैसे कि वो यहाँ आके अपना शिकार करेगा, यही उसका अंतिम समय था। तो क्या डॉक्टर स्ट्रेंज सच में डेड है? तो बेन कहता है हाँ लगता तो ऐसे ही है। तो मून नाइट कहता है ये तो बहुत ही बैड है, मुझे उससे माफी मांगनी थी, मैं भी कुछ टाइम मर चुका हूँ, मैं किसी को भी ये रेकमेंड नहीं करूंगा, बाकी की लिस्ट के लिए तुम्हें गुड लक। तो वो लोग कहते हैं चलो चलते हैं। तो वो दोनों बाकी की जगह में भी जाते हैं, जैसे कि ये इंश्योर करना कि स्पिरिट ऑफ मैमन बाउंड रहे ब्रॉन्ज में, किसी भी जियांगशी के अटैक को देखना चाइना टाउन में, 666 ट्रेन का भूत भगाना, सेंट्रल पार्क के ड्रैगन को खाना खिलाना, उसको हॉट डॉग पसंद है, एक जगह पे ममीज भी हो सकती हैं, जे वॉल्कर पार्क के नीचे वाली आत्माओं को खुश करना। यहाँ ब्लैक कैट कहती है मुझे तो विश्वास नहीं होता कि वो चले गए। तो बेन कहता है क्या वो तुम्हारे क्लोज थे? तो वो कहती है नहीं ऐसा तो नहीं है, हमने एक दूसरे की लाइफ को डिफिकल्ट ही बनाया था, मैंने उसके वहाँ चोरी भी की हुई है, तो मैं ये तो नहीं कहूंगी कि हम क्लोज थे, बट मैं उसको मिस करूंगी, मुझे उसके डॉग के लिए बैड फील होता है। तो बेन कहता है मैं भी उसके साथ लड़ा हूँ एक टाइम, तब उसमें डीमन जैसा कुछ घुसा हुआ था, तो तब मैं, Wong, Moon Knight, Iron Fist, Alisa थी। तो वो कहती है हाँ हाँ मैं समझ गई कि तुम लोगों को जानते हो, बट उसके बाद उसने सब कुछ वहां पलट दिया, उसने डेविल को पीट पीट के मार दिया, ये मैंने आज तक की सबसे खतरनाक चीज देखी है। तो ब्लैक कैट कहती है गॉड, एक वर्ल्ड डॉक्टर स्ट्रेंज के बिना। तो बेन कहता है मुझे इसके बारे में बताओ। तो ब्लैक कैट कहती है इसको पता था कि वो इतनी चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, गोस्ट, डीमन, ड्रैगन, ममीज, वो सभी, उसने उन सब का ध्यान रखा हुआ था, किसी को भी नहीं पता कि उसने सिटी के लिए क्या किया। तो बेन कहता है हाँ ये उसकी जॉब थी, वो विलेज का डॉक्टर था। तो वो कहती है ग्रीनविच विलेज का? तो वो कहता है नहीं वो प्रैबल फैबल जो भी उसका नाम था।
उस विलेज में एक डॉक्टर था, वो लोगों को दवाई देता था, उनका ध्यान रखता था, वो काफी अच्छा था। तो विलेज में कोई भी सिक नहीं हुआ, सभी लोगों की सेहत अच्छी थी, तो इसकी वजह से वो लोगों के लिए इनविजिबल हो गया। किसी ने भी उसके बारे में नहीं सोचा। जब वो इतने सेहतमंद होंगे तो कौन सोचेगा। तो लोग उसकी अहमियत को ही भूल गए। कोई भी उसके लिए वुड नहीं लेके जाता, कोई भी उसके लिए खाना नहीं लेके जाता, किसी ने भी उसकी हेल्प नहीं की उसकी छत को फिक्स करने के लिए। तुम ये विलेज के डॉक्टर के लिए करोगे ना, बट उन्होंने ऐसा नहीं किया। वो भूल गए क्योंकि वो सेहतमंद थे। और ऐसे लोग अपना टाइम वेस्ट क्यों करेंगे किसी डॉक्टर पे, क्योंकि उसकी नीड तो बीमार लोगों को होती है ना। सो डॉक्टर अच्छे से खा नहीं रहा था, उसकी छत भी लीक हो रही थी, लोग उससे मिलने के लिए भी नहीं जाते थे, उन्होंने उसको नोटिस ही नहीं किया। बट उसके बाद वो सिक होने लगे या खुद को चोट पहुंचा ली या कोई गलत चीज खा ली या कुछ भी, तो तब उनको एहसास हुआ कि डॉक्टर ने उनके लिए क्या किया। बट तब तक काफी लेट हो चुका था। तो ब्लैक कैट कहती है कहानी तो अच्छी है, ये तुम्हें किसने बताई? तो वो कहता है मुझे किसी ने नहीं बताई, ये पीटर की आंट मे ने उसको बताई थी। तो चलो चलते हैं। तो वो अभी लिस्ट के 21 वाले नंबर पे पहुंच जाते हैं जिसमें लिखा होता है कि मुझे विश्वास है कि वो गॉब्लिन वापस आ जाएंगे। तो बेन कहता है आ ये गॉब्लिन। तो वो कहती है तुम spiderman बनना चाहते हो ना, तो तुम्हें ये गॉब्लिन की आदत डालनी होगी, ये अजीब जीव है, तुम में से कितने हो यहाँ? अभी वो देखते हैं कि गाड़ी के सामने कोई आ जाता है। ब्लैक कैट कहती है ये तुम क्या करने वाले हो, तुम्हारा दिमाग खराब है। तो वो कहता है शांत हो जाओ, ये सूट उसको संभाल लेगा, लगता तो है। ब्लैक कैट कहती है तुम में से कौन है गैस पे? हाँ पकड़ लिया। तो वो लोग सही टाइम पे गाड़ी को रोक लेते हैं, वो उन सभी को भगा देते हैं। तो ब्लैक कैट कहती है क्या तुम्हारी बस हो गई? तो बेन कहता है मैं spiderman हूँ, इतनी जल्दी नहीं, थैंकफुली अभी एक ही काम बचा है, बट इसकी तो कोई सेंस नहीं बनती, ये पहले वालों में से कुछ भी नहीं है। तो ब्लैक कैट कहती है अगर उन्होंने लिखा है तो हमें ये करना ही होगा। तो बेन कहता है मुझे याद आया, तुम वहाँ पीटर के साथ किसको छोड़ के आई हो? तो वो कहती है तुम चिंता मत करो, वहाँ पे मेरे बेस्ट गाइज हैं। तो वहाँ वो अपने दोनों साथियों को छोड़ के आई होती है। तो यहाँ वो एक लेडी के पास जाते हैं और लिस्ट के 22 वाले पॉइंट में लिखा होता है कि ध्यान रखना कि जमीना अपनी शिफ्ट के बाद सेफली अपनी बस तक पहुंच जाए। तो वो लोग वहाँ जाते हैं और कहते हैं कि हम दोनों स्टीफन के दोस्त हैं, उसने हमें बताया था कि वो यहाँ आपसे मिलने के लिए आता है, ये स्नैक आपके लिए है। तो वो लेडी कहती है ओ thank you, वो ठीक तो है ना? तो ब्लैक कैट कहती है हाँ वो ठीक है, बस वो किसी काम से कहीं गए हैं। तो जयमीना कहती है वो एक लवली मैन है ना, जब भी मेरी बैड नाइट होती थी तो वो यहाँ टहलने के लिए आता था, वो हमेशा बैठता था और मुझसे बातें करता था, वो भी पता नहीं कितने घंटे। वो एक नाइट आउल था और बस के आने तक मुझे काफी अच्छा फील होता था। उसे पता होता था कि क्या बोलना है। उसके पास ये स्नैक शेयर करने के लिए भी होता था। ये एक मैजिक के जैसे है। तो लो मेरी बस आ गई, तुम दोनों को thank you, तुम उसको भी बता देना कि मैंने उसे मिस किया। तो बेन कहता है हाँ मैं बता दूंगा, फनी बात है मेरा एंकल भी सही हो गया, क्या तुम्हें पता है उसका काम क्या है? शायद उसने मुझे कभी बताया नहीं। तो ब्लैक कैट कहती है वो वो तो एक विलेज का डॉक्टर है। तो बेन कहता है तुमने क्या कहा था, एक वर्ल्ड वो भी डॉक्टर स्ट्रेंज के बिना? तो वो कहती है हाँ तो तुम सीधे पॉइंट पे आओ, तुम कहना क्या चाहते हो? तो वो कहता है हम अभी ऐसे वर्ल्ड में रहते हैं जिसमें डॉक्टर स्ट्रेंज नहीं है, हम इसके लिए कुछ चेंज तो नहीं कर पाएंगे, बट हम ऐसे वर्ल्ड में नहीं रह सकते जिसमें spiderman ना हो। तो वो कहती है तुम, तो बेन कहता है हाँ हाँ, बट ये सेम तो नहीं हुआ ना, ये वर्ल्ड को spiderman चाहिए, पीटर अभी spiderman नहीं रह सकता। वो जो बच्चा ब्रुकलिन में है वो शायद कभी बन जाए, बट अभी के लिए तो मैं ही हूं ना। तो बताओ मुझे, मैंने कुछ गलत कहा? तो बताओ मुझे, क्या मैं आज spiderman नहीं था? क्या मैं वो गाय नहीं था जिसकी नीड डॉक्टर स्ट्रेंज को भी थी? उन्होंने किसी डेयर डेविल, किसी ल्यूक केज, किसी आयरन फिस्ट को नहीं कहा, उन्होंने कहा spiderman को। तो वो कहती है ठीक है तुम spiderman हो अभी के लिए, बट मैं उसे जल्दी ही बेड से निकाल लूंगी। तो वो कहता है मुझे तो लगा था कि तुम उसके साथ बेड पे हमेशा जाना चाहती हो। वो कहती है चुप हो जाओ, तो अभी तुम बस रेडी रहना बेन, मैं तुमसे जल्दी ही मिलूंगी spiderman. तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। तो हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।